हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं VINOD KUMAR, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान, वीर बाला कालीबाई राजकीय कन्या महाविद्यालय डूंगरपुर। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम BA part second political science में भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में चर्चा करेंगे। मित्रों, इससे पहले वाले वीडियो में भी हमने भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में चर्चा की थी, उसी चर्चा को हम आगे बढ़ाएँगे। मित्रों, जैसा कि मैंने आपको पहले वाले वीडियो में बताया था कि प्रत्येक संविधान के प्रारंभ में उसकी उद्देशिका होती है, जिसमें संविधान के मुख्य उद्देश्य स्पष्ट किए जाते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अमेरिका के संविधान में प्रस्तावना को सम्मिलित किया गया था। उसके बाद कई अन्य देशों ने इसे अपनाया, जिनमें भारत भी शामिल है। मित्रों, पंडित ठाकुरदास भार्गव ने प्रस्तावना को संविधान की आत्मा बताया है, जबकि दोस्तों एन ए पालकीवाला ने प्रस्तावना को संविधान का परिचय पत्र कहा है। दोस्तों, भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है वो पंडित नेहरू द्वारा रखे गए उद्देश्य प्रस्ताव पर आधारित है, जो पंडित नेहरू के द्वारा 13 दिसंबर 1946 को रखा गया और 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को सर्वसहमति से पारित हुआ। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम प्रस्तावना में निहित जो मुख्य तत्व हैं उन तत्वों की चर्चा करेंगे, जिसमें दोस्तों सबसे पहले है हम भारत के लोग। मित्रों, हम भारत के लोग शब्द जो हैं, इन शब्दों का अभिप्राय है कि इस संविधान के निर्माता भारतीय ही हैं, संविधान की शक्ति का स्रोत भारतीय जनता है और प्रभुत्व शक्ति जनता में निहित है। तो दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि हम भारत के लोग जो शब्द हैं, इन शब्दों का अभिप्राय है कि संविधान के निर्माता भारतीय ही हैं, संविधान की शक्ति का स्रोत भारतीय जनता है और प्रभुत्व शक्ति जनता में निहित है। दोस्तों, संविधान में उल्लेखित शब्द हम भारत के लोग भारत में लौकिक संप्रभुता को स्पष्ट करते हैं। दोस्तों, दुर्गादास बसु के अनुसार हम भारत के लोग शब्द भारतीय राज व्यवस्था के गणतांत्रिक एवं लोकतांत्रिक चरित्र तथा समस्त शक्ति का परम स्रोत जनता को मानते हैं। दूसरा मुख्य तत्व है दोस्तों संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। दोस्तों, प्रस्तावना में संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शब्द का प्रयोग इस बात का द्योतक है कि भारत के आंतरिक तथा वैदेशिक मामलों में भारत सरकार सार्वभौम तथा स्वतंत्र है। मित्रों, आपको ध्यान रखना है कि संप्रभुता का अर्थ होता है आंतरिक मामलों में सर्वोच्च तथा बाह्य मामलों में स्वतंत्र। दोस्तों, संप्रभु शब्द का आशय है कि भारत न तो किसी अन्य देश पर निर्भर है और न ही किसी अन्य देश का डोमिनियन है। दोस्तों, इसके ऊपर और कोई शक्ति नहीं है और ये अपने मामलों का निस्तारण करने के लिए स्वतंत्र है। तीसरा जो शब्द है दोस्तों वो है पंथ निरपेक्ष। दोस्तों, यह शब्द उद्देशिका में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा जोड़ा गया। दोस्तों, पंथ निरपेक्ष राज्य से तात्पर्य ऐसे राज्य से है जो किसी विशेष धर्म को राजधर्म के रूप में मान्यता नहीं प्रदान करता, अपितु सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार करता है और धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान करता है। दोस्तों, एस आर बोम्मई बनाम भारत संवाद में पंथ निरपेक्षता को संविधान में मूल ढांचे में शामिल किया गया। तो दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि पंथ निरपेक्ष शब्द जो है वो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा जोड़ा गया था। और दोस्तों, आपको याद रखना है कि पंथ निरपेक्ष राज्य से तात्पर्य ऐसे राज्य से है जो किसी विशेष धर्म को राजधर्म के रूप में मान्यता नहीं प्रदान करता, अपितु सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार करता है और धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान करता है। दोस्तों, आपको ये भी ध्यान रखना है कि एस आर बोम्मई बनाम भारत संघवाद में पंथ निरपेक्षता को संविधान में मूल ढांचे में शामिल किया गया है। अब अगला शब्द है दोस्तों लोकतंत्रात्मक। दोस्तों, यह शब्द इस बात का परिचायक है कि भारत सरकार की शक्ति का स्रोत भारत की जनता है। दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि ये शब्द जो है लोकतंत्रात्मक, ये शब्द इस बात का परिचायक है कि भारत सरकार की शक्ति का स्रोत जो है वो भारत की जनता है। दोस्तों, लोकतंत्र दो प्रकार का होता है, प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष लोकतंत्र में लोग अपनी शक्ति का इस्तेमाल प्रत्यक्ष रूप से करते हैं और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में दोस्तों लोग जो हैं वो अपने चुने गए प्रतिनिधियों के माध्यम से शक्ति का इस्तेमाल करते हैं। अगला जो शब्द है दोस्तों वो है गणराज्य। दोस्तों, आपको ये ध्यान रखना है कि इस शब्द में ये बात निहित है कि भारतीय संघ का प्रधान अर्थात राष्ट्रपति निर्वाचित होगा, न कि वंशानुगत। दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि भारत का राष्ट्रपति जो है वो अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होता है। तो दोस्तों, आपको याद रखना है कि लोकतांत्रिक राज व्यवस्था को दो वर्गों में बांटा जा सकता है, राजशाही और गणतंत्र। राजशाही व्यवस्था में राज्य का प्रमुख उत्तराधिकारिता के माध्यम से पद पर आसीन होता है, जैसा कि ब्रिटेन में। वहीं गणतंत्र में राज्य प्रमुख हमेशा प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से एक निश्चित समय के लिए चुनकर आता है, जैसे अमेरिका, भारत अगला जो शब्द है दोस्तों वो है न्याय। दोस्तों, प्रस्तावना में न्याय तीन भिन्न रूपों में शामिल है, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। दोस्तों, सामाजिक न्याय का अर्थ है हर व्यक्ति हर व्यक्ति के साथ जाति, रंग, धर्म, लिंग के आधार पर बिना भेदभाव किए समान व्यवहार। इसका मतलब है कि समाज में किसी वर्ग विशेष के लिए विशेषाधिकारों की अनुपस्थिति और एससी, एसटी, अन्य पिछड़े वर्ग तथा महिलाओं की स्थिति में सुधार। दोस्तों, आर्थिक न्याय का अर्थ है कि आर्थिक कारणों के आधार पर किसी भी व्यक्ति से भेदभाव नहीं किया जाएगा। इसमें संपदा, आय व संपत्ति की असमानता को दूर करना भी शामिल है। दोस्तों, सामाजिक न्याय और आर्थिक न्याय का मिला जुला रूप जो है वो अनुपाती न्याय को परिलक्षित करता है। दोस्तों, राजनीतिक न्याय का अर्थ है कि हर व्यक्ति को समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त होंगे, चाहे वो राजनीतिक दफ्तरों में प्रवेश की बात हो अथवा अपनी बात सरकार तक पहुंचाने का अधिकार। दोस्तों, सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक न्याय के इन तत्वों को 1917 की रूसी क्रांति से लिया गया है। तो दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसमें न्याय के तीन रूपों का उल्लेख किया गया है, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय व राजनीतिक न्याय। अब दोस्तों हम चर्चा करते हैं अगले तत्व की, जो है समाजवाद। दोस्तों, यह शब्द भी बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया है। दोस्तों, आपको एक बात विशेष रूप से याद रखनी है कि समाजवाद शब्द जो है वो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शामिल किया गया है। लेकिन दोस्तों, आपको ये भी ध्यान में रखना है कि भारतीय संविधान के नीति निर्देशक सिद्धांतों में समाजवादी लक्षण जो थे वो पहले से मौजूद थे। दोस्तों, आपको ये ध्यान रखना है कि भारतीय समाजवाद का जो स्वरूप है वो लोकतांत्रिक समाजवाद का है। दोस्तों, समाजवाद का आशय है कि समाज में आय, प्रतिष्ठा और जीवन यापन के स्तर में विषमता का अंत करके ऐसी शासन व्यवस्था को स्थापित करना जिसमें उत्पादन व वितरण के साधनों का राष्ट्रीयकरण करते हुए इनका उपयोग सामाजिक हित में किया जाए। दोस्तों, कांग्रेस ने 1955 के आवाड़ी सत्र में भारतीय राज्य के लक्ष्य के रूप में समाज का समाजवादी प्रारूप पदों को स्वीकार किया। तो दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसमें समाजवाद शब्द जो है वो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। दोस्तों, आपको ये भी ध्यान रखना है कि वैसे भारत के संविधान में के जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं उसमें समाजवादी लक्षण जो थे वो पहले से मौजूद थे। दोस्तों, आपको ये भी ध्यान में रखना है कि भारतीय समाजवाद का स्वरूप जो है वो लोकतांत्रिक समाजवाद का है।
अब दोस्तों हम अगले तत्व की चर्चा करते हैं जो है स्वतंत्रता। दोस्तों स्वतंत्रता का अर्थ है लोगों की गतिविधियों पर किसी प्रकार की रोक टोक की अनुपस्थिति तथा साथ ही व्यक्ति के विकास के लिए अवसर प्रदान करना। दोस्तों प्रस्तावना हर व्यक्ति के लिए मौलिक अधिकारों के जरिए अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता सुरक्षित करती है। इनके हनन के मामले में कानून का दरवाज़ा खटखटाया जा सकता है। दोस्तों जैसा कि प्रस्तावना में कहा गया है कि भारतीय लोकतांत्रिक व्यवस्था को सफलतापूर्वक चलाने के लिए स्वतंत्रता परम आवश्यक है। दोस्तों हालाँकि स्वतंत्रता का अभिप्राय ये नहीं है कि हर व्यक्ति को कुछ भी करने का लाइसेंस मिल मिल गया हो। स्वतंत्रता के अधिकार का इस्तेमाल संविधान में लिखी सीमाओं के भीतर ही किया जा सकता है। संक्षेप में कहा जाए तो प्रस्तावना में प्रदत्त स्वतंत्रता एवं मौलिक अधिकार शर्त रहित नहीं है। दोस्तों हमारी जो प्रस्तावना है उसमें स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व के जो आदर्श हैं वो फ्रांसीसी क्रांति से लिए गए हैं। अगला जो तत्व है दोस्तों वो है समता। दोस्तों समता का अर्थ है समाज के किसी भी वर्ग के लिए विशेषाधिकारों की अनुपस्थिति और बिना किसी भेदभाव के हर व्यक्ति को समान अवसर प्रदान करने के उपबंध। तो दोस्तों आपको एक बात ध्यान रखनी है कि सब समता का अर्थ है समाज के किसी भी वर्ग के लिए विशेषाधिकारों की अनुपस्थिति और बिना किसी भेदभाव के हर व्यक्ति को समान अवसर प्रदान करने के उपबंध। दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि भारतीय संविधान जो है उस भारतीय संविधान के भाग तीन में समानता का अधिकार भी नागरिकों को प्रदान किया गया है। अगला जो तत्व है दोस्तों वो है बंधुत्व। मित्रों बंधुत्व का अर्थ है भाईचारे की भावना। दोस्तों संविधान एकल नागरिकता के एक तंत्र के माध्यम से भाईचारे की भावना को प्रोत्साहित करता है। दोस्तों मौलिक कर्तव्य भी कहते हैं कि यह हर भारतीय नागरिक का कर्तव्य होगा कि वह धार्मिक, भाषाई, क्षेत्रीय अथवा वर्ग विविधताओं से ऊपर उठ सौहार्द और आपसी भाईचारे की भावना को प्रोत्साहित करेगा। अगला जो तत्व है दोस्तों वो है एकता और अखंडता। अगला तत्व कौन सा है मित्रों? एकता और अखंडता। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि संविधान की मूल उद्देशिका में एकता शब्द ही था, किंतु बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा अखंडता शब्द जोड़कर राष्ट्र की एकता की भावना को और अधिक मजबूत करने का उद्देश्य स्पष्ट किया गया है। तो दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना थी उसमें पहले केवल एकता शब्द ही था, लेकिन बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इसमें अखंडता शब्द और जोड़ा गया है। दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो तत्व मैंने आपको बताए हैं, इनके बारे में आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए इन समस्त तत्वों के बारे में हमें ध्यान होना चाहिए। मित्रों, आज के इस वीडियो में हमने प्रस्तावना में निहित मुख्य तत्वों के बारे में चर्चा की है, जैसे हम भारत के लोग, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य, न्याय, समाजवाद, स्वतंत्रता, समता, बंधुत्व, एकता और अखंडता इत्यादि। दोस्तों, अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए मित्रों, जय हिंद, जय भारत।